हाय, आज मैं आपको बताने वाला हूं CLP Plane के बारे में। जब आप प्रॉपर्टी खरीदते हैं डेवलपर से, बिल्डर से अंडर कंस्ट्रक्शन में, तो आपकी जो पेमेंट होती है वो CLP Plane के हिसाब से ही होती है। उसका फुल फॉर्म है Construction Linked पेमेंट प्लान। जैसे जैसे कंस्ट्रक्शन का प्रोग्रेस होता है, बिल्डिंग की प्रोग्रेस होती है, उस हिसाब से आपकी पेमेंट्स डेवलपर को जाती है बैंक के थ्रू से। तो सपोज आपने जब बुक किया, कंस्ट्रक्शन बिल्डिंग का हुआ रहेगा लगभग थर्टी परसेंट, फोर्टी परसेंट और, और आप उतना पेमेंट कर चुके हैं, लेकिन उसके बाद कंस्ट्रक्शन हो गया फिफ्टी परसेंट, तो जो बीच का डिफरेंस है दस या पंद्रह परसेंट का, एक डिमांड नोट बनाता है जो आपको देता है और आपको अपने बैंक को देना होता है, सेइंग that कि और बीस टका पंद्रह टका काम बढ़ चुका है, तो उतना डिफरेंस अमाउंट जो है पेमेंट प्लान का वो डेवलपर को जाता है। तो ये हो गया कंस्ट्रक्शन पेमेंट प्लान। तो वो स्लैब वाइज पेमेंट डेवलपर को कैसे जाता है, रेफरेंस के लिए वो शीट जो है मैं आपको अपलोड कर रहा हूं यहाँ पर, आप ये शीट देख सकते हैं। स्टेज वाइज डेवलपर जैसे जैसे काम करता जाएगा आपका पेमेंट बैंक के थ्रू से उनको जाता रहेगा। Follow us more to learn more about real estate.